अगर आप भी खरीदना चाहती हैं अपने लिए जुत्ती, लेकिन आप बहुत कंफ्यूज्ड हैं कि आपको कौन सा साइज खरीदना चाहिए, कौन सा कलर खरीदना चाहिए, कौन सा मटेरियल खरीदना चाहिए और टॉप ऑफ इट कौन सी जुत्ती खरीदनी चाहिए जो आपको बाइट ना करे, तो ये video है सिर्फ आपके लिए। मैं हूं Vinny और आप देख रहे हैं TheHopestory. तो जुत्ती को खरीदते वक्त हमेशा आपको एग्जैक्ट साइज ऑर्डर करना है, ना तो आपको वन साइज अप जाना है ना वन साइज डाउन जाना है। अगर आप जुत्ती को ऑनलाइन ऑर्डर कर रही हैं तो अपना एग्जैक्ट साइज मंगवाइए। और दूसरी बात जिस पर ध्यान देना चाहिए आपको वो है एक्सचेंज एंड रिटर्न, क्योंकि फुटवेयर में अगर प्रॉब्लम आ जाती है तो उसका ईजिली रिटर्न या एक्सचेंज होना ज़रूरी है। तो पहले आप रिटर्न एक्सचेंज पॉलिसी को चेक कर लें और उसके बाद अपनी जुत्ती को ऑर्डर करें ऑनलाइन। आपको मार्केट में 150 रुपीस से लेकर 5000 तक की जुत्तीज मिल जाएंगी, लेकिन अगर आप बिगनर हैं जुत्ती पहनने में तो हमेशा आपको कम रेंज की जुत्ती में इन्वेस्ट करना चाहिए। कंफर्ट की बात और किन बातों पर हमें ध्यान देना है उसकी बात हम आगे video में करेंगे, लेकिन मेरा सजेशन ये रहेगा कि आप अंडर 500 रहे अगर आप बिगनर हैं जुत्ती को ट्राई करने में। और जो सबसे बड़ी गलती मैंने हमेशा लोगों को करते देखा है वो होती है जुत्ती शेप को डिसाइड करते वक्त। हम सबको लगता है कि जो जुत्ती की शेप होती है वो एक जैसी होती है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और उसके लिए मैं हाथ में लेना चाहूँगी दो juttis. ये दोनों फॉर्मल juttis हैं जो मैंने रिसेंटली Amazon से मंगवाई हैं। आपको इस बात पर ध्यान देना है कि जुत्ती की जो ये वाली विथ है वो किस तरीके की है। तो आपको अगर आपके पैर बहुत ज़्यादा स्लीक हैं, पतले हैं, तो आपको जुत्ती की जो ये वाली चौड़ाई है बहुत ज़्यादा नहीं लेनी है। और वो आप कैसे कर सकती हैं वो आपको यहाँ की विड्थ को देखकर समझना होगा। जो भी जुत्ती यहाँ से ज़्यादा होगी, जैसे कि ये जुत्ती है, इसका जो ये पार्ट है ये ज़्यादा है, जिससे ये आपके पैरों को ज़्यादा कवर करती है और इसमें आपके जो पैर हैं ज़्यादा स्लीक लगते हैं। और जिन लोगों के भी पैर पतले हैं उनके ऊपर इस जुत्ती की बहुत ही अच्छी शेप आएगी। अब बात कर लेते हैं उन लोगों की जिनके पैर जो हैं ब्रॉड हैं या वो प्लस साइज हैं, तो आपको इन्वेस्ट करना चाहिए कुछ इस किस्म की जुत्तीज में जिसकी की जो विथ है, यहाँ की विथ वो ज़्यादा हो, जिससे आपके पैरों में वो ज़्यादा कंफर्टेबल रहे। I hope कि मैं इस पॉइंट को अच्छे तरीके से आपको क्लियर कर पाई हूँ। मैं दोबारा से रिपीट कर देती हूँ कि आपको यहाँ की विथ पर ध्यान देना है। यहाँ की विथ अगर आपके पैर पतले हैं तो बहुत ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, और अगर आपके पैर जो हैं थोड़े चौड़ाई में ज़्यादा हैं तो आपको इस विथ को बड़ा लेना है। अगर आप यहाँ से कम विथ की जुत्तीज लेंगी तो वो आपके लिए बहुत अनकंफर्टेबल रहेंगी।
और दूसरा की पॉइंट जो मैंने आपको समझाया है वो ये है कि कैसे आप अंदाज़ा लगा सकती हैं कि कैसी आपको शेप आएगी। यहाँ की लेंथ से आपको पता चलेगा। जितनी ज़्यादा ये लेंथ होगी जुत्ती उतनी ज़्यादा स्लीक लगेगी, जितनी कम ये लेंथ होगी जुत्ती उतनी ज़्यादा विथ में ज़्यादा लगेगी। आई होप अब आपको क्लियर हो गया होगा कि आपको कैसे अपने फुट की शेप के अकॉर्डिंग डिसाइड करना है जुत्तीज़ को और हमें क्यों ज़्यादा ध्यान देना है जुत्तीज़ की शेप को। जैसा कि आप इस वीडियो क्लिप में देख रहे हैं कि जब मैं इस येलो जुत्ती को पहनती हूँ तो जो मेरे पैर हैं वो थोड़े स्लीक लगते हैं, लेकिन जब मैं इस ग्रीन जुत्ती को पहन रही हूँ जिसकी जो विथ है वो ज़्यादा है, उसमें मेरे जो पैर हैं वो ब्रॉड लगते हैं। तो वो कम्प्लीटली आपकी चॉइस है कि आप किस किस्म से अपनी फुट शेप को देखना चाहती हैं और उसके अकॉर्डिंग आप डिसाइड कर सकती हैं कि किस किस्म की शेप में आपको इन्वेस्ट करना है। अब बात करेंगे कुशनिंग की। जब हम जुत्तीज़ को खरीदते हैं तो जो ये वाला पार्ट है यहाँ पर आजकल आपको जुत्तीज़ में कुशन जो है वो मिल जाता है। मैं क्लोजली आपको दिखा देती हूँ, वैसे वीडियो में आप क्लोजली देख रहे हैं मैं किस चीज़ की बात कर रही हूँ। और पीछे की तरफ भी जो होता है वो भी आपको कुशन मिलता है, लाइक जहाँ पर आपका पैर एंड हो रहा है आपके एंकल्स के पास, यहाँ पे भी कुशन मिलता है। मोस्टली जितनी जुत्ती सस्ती होती हैं, चीप होती हैं, उनमें ये कुशन नहीं आता। तो आपको ये समझना है कि जिन जुत्तीज़ में ये कुशनिंग नहीं होगी वो बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं होंगी। आप उन्हें आराम से एक या दो घंटे पहन सकती हैं, लेकिन सारा दिन अगर आपको पहनना है या किसी फॉर्मल इवेंट में पहनना है जिसमें आपको डांस करना है तो कुशनिंग वाली जुत्तीज़ आपके लिए बेटर रहेंगी। कुशनिंग में भी आपको दो किस्म के कुशन्स मिलते हैं। आ, कितनी बार मार्केट में ऐसी आपको जुत्तीज़ मिलेंगी जिसमें सिर्फ आगे कुशन होता है, पीछे नहीं होता है, या आपको ऐसी जुत्तीज़ मिलेंगी जिसमें पीछे कुशन होता है, आगे कुशन नहीं होता है। लेकिन हमेशा आपको प्रेफर करनी है वो जुत्ती जिसमें दोनों तरफ कुशन हो, अगर आप चाहती हैं सुपर कंफर्टेबल रहना। अफसोस की बात यह है कि जो पटरी में हमें जुत्तीज मिलती हैं उसमें कुशनिंग जो है काफ़ी कम आती है और जो कुशनिंग की क्वालिटी होती है वो बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं होती है। लेकिन अगर आप बिगनर हैं तो पहले आप उसे ट्राई कर सकती हैं। जितनी ब्रांडेड जुत्तीज आ रही हैं, लाइक ये जुत्ती काफ़ी एक्सपेंसिव जुत्ती है Amazon के ऊपर भी, और मैंने जितनी ब्रांडेड जुत्तीज भी खरीदी हुई हैं, एग्जाम्पल के लिए मैं आपको दिखाती हूँ। जैसे जैसे ये जुत्ती है, इसको मैंने ख़रीदा था थ्री थाउजेंड की रेंज में और ये है ब्रांड फिजी गोबलेट से और ये काफ़ी एक्सपेंसिव ब्रांड है। और ऐसा नहीं है कि ये जुत्ती बहुत सुपर डुपर कंफर्टेबल है, लेकिन जो डिफरेंस मैंने फील किया वो ये फील किया कि इस जुत्ती में पूरी जुत्ती के अंदर कुशनिंग है, जो कि डेफिनेटली एक अच्छा सपोर्ट देती है आपके पैरों को। और जिन लोगों के भी फ्लैट फीट हैं उनको तो इस बात पर एक्स्ट्रा अटेंशन देनी है कि जो कुशनिंग हो वो काफ़ी अच्छी हो आपकी जुत्ती में।
अगर आप ढूंढ रही हैं कैजुअल वेयर के लिए जुत्तीज तो मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप प्लेन सॉलिड जुत्तीज ले सकती हैं। अगर आप प्रिंटेड आउटफिट्स ज़्यादा पहनती हैं, चाहे आप प्रिंटेड कुर्ता सेट पहनती हो, चाहे वेस्टर्न टॉप पहनती हो जो कि प्रिंटेड होते हैं, ऐसे कपड़ों के साथ हमेशा ही सॉलिड प्लेन जुत्तीज जो होती हैं काफ़ी अच्छी लगती हैं। लेकिन अगर आप सॉलिड कपड़े अगर ज़्यादा पहनती हैं, मोनोक्रोमैटिक स्टाइलिंग ज़्यादा करती हैं, तो आप प्रिंटेड फैब्रिक वाली जुत्तीज ले सकती हैं, वो आपके लिए अच्छी इन्वेस्टमेंट रहेगी। अगर आप ढूंढ रही हैं अपने लिए फॉर्मल जुत्तीज तो आपको मार्केट के अंदर एम्ब्रॉयडर्ड जुत्तीज मिल जाएंगी, मिरर वर्क जुत्तीज मिल जाएंगी। सिर्फ आपको ध्यान ये देना है कि आप उन्हें क्लोजली देखें कि जो एम्ब्रॉयडरी की क्वालिटी है वो कैसी है, जो वर्क है वो बहुत कंफ्यूजिंग तो नहीं है। आपको कुछ इस किस्म की, जैसे कि आप ये येलो जुत्ती देख रही हैं कि इस पर कितनी नीट एम्ब्रॉयडरी है, एक एक मोटिव जो है आपको बहुत ही अलग अलग नजर आ रहा है। तो जब भी आप एम्ब्रॉयडर्ड जुत्तीज खरीदें आपको हमेशा नीट एम्ब्रॉयडरी पर ध्यान देना है। एम्ब्रॉयडरी बहुत कंफ्यूजिंग नहीं होनी चाहिए, नहीं तो वो आपकी आउटफिट्स के साथ मर्ज हो जाती है और आपकी जुत्ती अलग से नजर नहीं आएगी। तो अगर आप एक style स्टेटमेंट क्रिएट करना चाहती हैं तो आपको एम्ब्रॉयडरी पे एक्स्ट्रा अटेंशन देनी है। कलर्स आपकी एक पर्सनल चॉइस है, लेकिन मेरा सजेशन ये रहेगा कि अगर आप रेगुलर वेयर में, ऑफिस वेयर में या कैजुअल वेयर में ज़्यादातर जुत्तीज पहनती हैं तो आप डार्क न्यूट्रल कलर्स ले सकती हैं जो जो आप मिक्स एंड मैच कर सकें अपनी ज़्यादातर आउटफिट्स के साथ। Indigo एक काफ़ी अच्छी ऑप्शन रहता है इसके लिए। और अगर आपको पेस्टल कलर्स ज़्यादा पसंद हैं तो पेस्टल कलर्स का आपको लुक आफ्टर जो है अच्छे तरीके से करना होगा। रिसेंटली मेरी जो Amazon से मैंने जुत्तीज मंगाई हैं इस किस्म के बॉक्स में आई है, तो मैं हमेशा अपनी जुत्तीज को इसी तरीके से रखती हूँ बॉक्स के अंदर। तो पेस्टल कलर्स पर थोड़ा आपको ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा। तो अगर आप पेस्टल कलर पसंद करती हैं तो उन्हें हमेशा शू बैग में ना रखकर बॉक्सेस में रखिए, क्योंकि शू बैग में जो वर्क वाली जुत्तीज होती हैं वो आपस में उलझ जाता है, उनका जो वर्क है वो आपस में उलझ जाता है। तो इस किस्म के बॉक्सेस में अगर आप रखेंगी बीच में एक पेपर लगाकर तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा ईजी रहेगा जुत्ती को स्टोर करना। बहुत लोग इस बात को लेकर भी बहुत कंफ्यूज रहते हैं कि जुत्तीज में लेफ्ट या राइट साइज होता है या नहीं। तो जुत्तीज़ को जब बनाया जाता है तो जुत्तीज़ में लेफ्ट एंड राइट साइज नहीं होता है, वो एक ही शेप से बनाई जाती हैं। लेकिन जुत्तीज़ में जो मटेरियल यूज़ किया जाता है, जो लेदर यूज़ किया जाता है, उसकी टेंडेंसी ये है कि जब आप उसे दो से तीन घंटे के लिए अपने लेफ्ट या राइट फुट में पहन लेते हैं तो वो आपके पैरों की शेप ले लेता है। तो मेरा सजेशन यहाँ पे ये रहेगा कि अगर आपने लेफ्ट फुट में एक जुत्ती को पहन लिया है तो आप उसे हमेशा लेफ्ट में ही पहने, आप उसे नेक्स्ट टाइम चेंज ना करें। लेफ्ट को हमेशा लेफ्ट में पहने और राइट को हमेशा राइट में पहने। और बहुत सारे लोग मुझसे ये सवाल भी करते हैं कि जुत्तीज हम किसके साथ पहने, किसके साथ वो सबसे अच्छी लगेंगी। तो यहाँ पर मैं ये कहना चाहूंगी कि ये टोटली डिपेंड करता है आपके पर्सनल सिग्नेचर style पर कि आप जुत्ती को किसके साथ style करना चाहते हैं। आजकल सेलिब्रिटीज कुर्ता सेट के साथ साथ Juttis को साड़ीज के साथ भी जो है style कर रहे हैं और वो बहुत ही खूबसूरत लगता है। तो जुत्तीस कुर्ता सेट के साथ, साड़ीज के साथ, या आप अपने किसी वेस्टर्न वेयर में एक इंडो वेस्टर्न style अगर क्रिएट करना चाहती हैं तो उसके साथ बहुत ही खूबसूरत लगती हैं। तो अगर आपने जुत्तीज आज तक ट्राई नहीं की हैं तो गो अहेड और खरीदिए एक जुत्ती का पेयर और ट्राई करके देखिए, आपको अपने style में एक चेंज फील होगा। और अगर आप स्ट्रगल कर रही हैं अपने पर्सनल सिग्नेचर style को लेकर तो आप मुझे और मेरी टीम को ज्वाइन कर सकती हैं स्टाइलिंग सेशन के लिए। और इसकी डिटेल्स के लिए आप मुझे डीएम कर सकती हैं इंस्टाग्राम पर भी, मेरा हैंडल है TheHopestory ऑफिशियल, या आप मुझे मेल भी कर सकती हैं इस फ्लैश हो रहे ईमेल आईडी पर। आई होप ये video आपकी मदद करेगा एक अच्छी जुत्ती का पेयर खरीदने में। अगर ये video आपके लिए हेल्पफुल रहा तो इसको ज़रूर थम्स अप दे दीजिएगा। चैनल का कंटेंट अगर आपको अच्छा लगता है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं मिलूंगी आपसे एक नए video के साथ। Till then keep going and keep growing.